देश के एक करांतिकारी शिक्षा मंत्री के तौर पर जाने जाते और आपी के भाईचारे से एक पत्रकार होते हुए अपना सारा कैरियर छोड़ कर आमाधी पार्टी के फाउंडर मेंबर मनीश सोधिया जी को आज इन्होंने एक जूटे केस में गरफ्तार किया है मैं कवबा जे मनीश से सोधिया की गरफ्तारी नहीं है लाखों बच्चों के बवेश्य की और उनकी उच्चे सिक्षा की अभवानना है क्योंकि सकूलों में अक्सर लिखा रहता है अगर आप छोटों के लिए सकूल बना दोगे तो बड़ों के लिए जेल बनाने नहीं पड़ेंगे लेकिन सकूल बनाने वाले को जेल भेजना यह सिर्फ बीजेपी का एजन्डा ही हो सकता है वो नहीं चाते के देश शिक्षत हो वो नहीं चाते के देशके लोग युवा उचिस्तरीयः जो शिक्षा है वो देश में लें क्योंकि उनको पता है कि अगर वो पढ़ गए वो सोचने लगेंगे सोचने लगेंगे तो जो हमारा नफरत का यंडा है उसको समझने लगेंगे फिर हमें बोट कौन डालेगा इसलिए आज जो मनीश सोधिया जी को सीब्याई ने गरफतार किया है जूटे केस में सक शब्दो कोमेडियन ने कोमेंट कर दिया था उसको भी पकड़ लिया था तो मतलब यह नहीं चाहते है कि हमारी मर्जी के बेना कुछ हो लोकतंतर में ऐसा संबब नहीं है हमारा देश एक गुलदस्ता है तरह तरह के फूल है हार फूल का अपना रंग है हार फूल के अपनी पात्में भी गए वहां 13% बोट लेके आए यह पूरे देश में जाते हैं और हमारे बारे में बोलते हैं अंदर किसको होना चाहिए था अंदर होना चाहिए था जो एलाइसी खा गए जो बैंकों का पैसा खा गए जिनके बारे में पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है अ आत्र पचात्र हजार क्रोड तक लेके जाने वालों को देश की दिल्ली की तरक्की कराने वालों को कहरें जेल में बेजेंगे तो यह बहुत ही कायरता पूर्ण कदम है आमाधी पार्टी ड़ने वाली नहीं है हमारी पार्टी एंटी करॉप्शन मुव्मेंट से निकली है रामिला ग्राउंड से निकली है हम किसी और पार्टी से निकाले हुए जा छोड़ कर आये हुए वह बैसे पॉलिटिशनों की पार्टी नहीं है हम लोग अलग अलग फील्ड से आये हैं अर्विन केद्रिवाल जी एक इंकम टेक्स कमिशनर थे मनीश जी बहुत बड़े पत हम विरोध भी करेंगे लेकिन ड्रालें जितना इन्होंने ड्राना है बाज उतना ही उपर उड़ता है जितनी हवा उसके विरोध हैं सब दो चीज़े हैं बीजेपी क्यादिए सब विश्टिम शानी को प्लेए झाल